नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज फुलारा और आज हम लोग बात करने वाले हैं SSC GD constable की, जिसका पेपर आज यानी 14 Feb 2019 को हुआ है। दोस्तों SSC GD constable में काफ़ी सारे क्वेश्चन रिपीट आ रहे हैं, काफ़ी सारे क्वेश्चन रिलेट आ रहे हैं। तो अगर आपको पुरानी आंसर की चाहिए तो प्लीज़ मेरे चैनल में जाइए या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से देख लीजिएगा। तो चलिए देर नहीं करते हुए देखते हैं कि आज कौन कौन से क्वेश्चन SSC GD के कांस्टेबल में पूछे गए। फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, कबड्डी विश्व कप 2016 का विजेता कौन है? तो दोस्तों कबड्डी विश्व कप 2016 के विजेता हैं भारत। मूव करते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ, जिसमें पूछा गया था मणिपुर का कैपिटल क्या है? तो दोस्तों मणिपुर का जो कैपिटल है वो है इम्फाल। मूव करते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ, जिसमें पूछा गया टेम्परेचर की यूनिट। तो दोस्तों टेम्परेचर की यूनिट होती है केल्विन, डिग्री सेल्सियस भी होती है, फ़ारेनहाइट भी होती है। बात करते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ, जिसमें पूछा गया शार्क का हेडक्वार्टर कहां पे है? तो शार्क का जो हेडक्वार्टर है दोस्तों वो है काठमांडू में, और काठमांडू कहां पे है? नेपाल में। मूव करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ, जिसमें पूछा गया विश्व खाद्य दिवस। तो दोस्तों विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है 16 अक्टूबर को। मूव करते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन की तरफ, जिसमें पूछा गया मंदिर निर्माण की कला का जन्म किस काल में हुआ था? तो दोस्तों मंदिर निर्माण की कला का जन्म गुप्त काल में हुआ था। मूव करते हैं सेवेंथ क्वेश्चन की तरफ, जिसमें पूछा गया दूध उत्पादन में भारत का स्थान। तो दोस्तों दूध उत्पादन में भारत का स्थान है प्रथम, मतलब हम लोग सबसे ज्यादा दूध का उत्पादन करते हैं। मूव करते हैं एट्थ क्वेश्चन में, जिसमें पूछा गया राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है? तो दोस्तों राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख होता है राज्यपाल, जिसे हम लोग कहते हैं गवर्नर। तो ये थे एट्थ क्वेश्चन। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नाइन्थ क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया RN Malhotra समिति का संबंध किससे था? तो दोस्तों RN Malhotra समिति का संबंध बीमा क्षेत्र से था। मूव करते हैं 10th question की तरफ, जिसमें पूछा गया भारत में सबसे पहले पेट्रोलियम की खोज कहां की गई थी? तो दोस्तों भारत में सबसे पहले पेट्रोलियम की खोज डिगबोई में की गई थी। मूव करते हैं 11th question की तरफ, जिसमें पूछा गया पालक की पत्ती में पाया जाने वाला विटामिन। तो दोस्तों पालक के पत्ते में विटामिन ए पाया जाता है और विटामिन ए से जो बीमारी होती है उसे हम कहते हैं नाइट ब्लाइंडनेस। मूव करते हैं 12th question की तरफ, जिसमें पूछा गया 2019 वर्ल्ड कप क्रिकेट कहां होगा? तो दोस्तों 2019 का वर्ल्ड कप क्रिकेट होगा इंग्लैंड और वेल्स में। मूव करते हैं 13 क्वेश्चन की तरफ, जिसमें पूछा गया शुद्ध आंदोलन के संस्थापक। तो दोस्तों इसके संस्थापक हैं स्वामी दयानंद सरस्वती। मूव करते हैं 14 क्वेश्चन की तरफ, जिसमें पूछा गया 2018 का राष्ट्रीय मंडल खेल कहां हुआ? तो दोस्तों 2018 का राष्ट्रीय मंडल खेल हुआ ऑस्ट्रेलिया में। मूव करते हैं 15 क्वेश्चन की तरफ, जिसमें पूछा गया था पंचतंत्र का लेख।
पंचतंत्र का जो लेखक है दोस्तों वो है विष्णु शर्मा। मूव करते हैं 16 क्वेश्चन की तरफ, जिसमें पूछा गया गौतम बुद्ध की पत्नी का नाम। तो दोस्तों गौतम बुद्ध की पत्नी का नाम था यशोधरा। मूव करते हैं 17 क्वेश्चन की तरफ, जिसमें पूछा गया उड़ीसा के राज्यपाल। तो दोस्तों उड़ीसा के जो राज्यपाल हैं वो हैं गणेशी लाल। मूव करते हैं 18 क्वेश्चन की तरफ, जिसमें पूछा गया जातक कथाएं संबंधित है। तो दोस्तों जातक कथाएं हमारी संबंधित है गौतम बुद्ध से। तो देखिए दोस्तों गौतम बुद्ध से रिलेटेड कितने सवाल पूछे जा रहे हैं। मूव करते हैं 19 क्वेश्चन की तरफ, जिसमें पूछा गया 86वां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? तो दोस्तों ये है शिक्षा से, यानी एजुकेशन से। मूव करते हैं 20 क्वेश्चन की तरफ, पूछा गया भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो दोस्तों भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल से रिलेटेड काफी क्वेश्चन पूछे गए। पिछली बार पूछा गया था स्टेच्यू ऑफ यूनिटी किस पे बनाया गया है, लोहा पुरुष किसे कहते हैं। तो दोस्तों ये सब कहते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल को। उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये क्वेश्चन पसंद आए होंगे। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।